Lucky had a rectangular farm which was six meters long. Lucky के पास एक रेक्टेंगुलर फार्म है जो कि छः मीटर लंबा है and had a perimeter of twenty meters. अब उस फार्म का जो perimeter है वो ट्वेंटी मीटर्स है। perimeter मतलब क्या हुआ कि उसके सारे साइड्स का, सारे बाउंड्रीज का टोटल लेंथ ट्वेंटी मीटर्स है। What was the width of Lucky's farm? तो उस फार्म का विड्थ क्या होगा? तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को पॉज करके आप इसे खुद सॉल्व करने की कोशिश करें। तो लेट्स से द खेत इज ग्रीन इन कलर, तो ये होगी उसकी लेंथ। सेम लेंथ ये भी हो जाएगी क्योंकि एक रेक्टेंगल है, और ये हो जाएगी उसकी विड्थ और ये हो जाएगी उसकी दूसरी विड्थ, और दोनों विड्थ बराबर होंगी क्योंकि ये ऑब्वियसली एक रेक्टेंगल है। अब इसकी लेंथ जो है वो सिक्स मीटर्स दी हुई है, ये हो जाएगा हमारा सिक्स मीटर्स और ये भी हो जाएगा हमारा सिक्स मीटर्स। अब इसकी जो perimeter है यानी कि टोटल लेंथ ट्वेंटी मीटर्स दी हुई है। अब हमें क्या चाहिए कि हमें इस विड्थ को कैलकुलेट करना है कि ये विड्थ कितनी होगी। तो लेट्स से एक चीज़ तो हमको यहाँ से समझ में आ रही है कि इन दोनों का लेंथ पता करने के लिए हमें सबसे पहले इन दोनों लेंथ को इसमें से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये सिक्स मीटर्स और ये सिक्स मीटर्स। तो twenty metres minus six metres minus six metres. तो लेट्स से हमारे पास क्या बचता है, तो ये हो जाएगा twenty metres minus of twelve metres, यानी कि हम लोग के पास बच जाएगा एट मीटर्स। ये एट मीटर्स के बराबर आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये लेंथ और ये लेंथ का सम एट मीटर्स है। और हम क्या जानते हैं इसके बारे में, वो ये है कि ये लेंथ और ये लेंथ आपस में बराबर हैं। तो इसका मतलब हमको कोई दो ऐसे नंबर सोचने हैं जो कि आपस में बराबर हो, लेकिन दोनों का सम एट के बराबर आ जाए। तो लेट्स से टू प्लस सिक्स बराबर नहीं है फोर प्लस फोर, ये four metre plus four metre total eight metres होते हैं। यानी कि अगर ये फोर मीटर्स हो जाए और ये भी फोर मीटर्स हो जाए, और होने भी चाहिए क्योंकि दोनों विड्थ हैं, तो ये एट मीटर्स हो जाएंगे और ये हमारा वैल्यू सेटिस्फाई हो जाएगा। अगर इसको हमें वेरीफाई करना चाहें तो वी कैन से दैट कि इन चारों का सम ट्वेंटी मीटर्स आना चाहिए। तो लेट्स सी ये आता है कि नहीं। तो six metres plus six metres plus four metres plus four metres कितना आएगा, six plus four ten, six plus four ten, ten और टेन ट्वेंटी। तो ये हमारा ट्वेंटी मीटर्स आ गया जो कि गिवन perimeter है।